नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्कार। मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, गायत्री महामंत्र। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः, तस्मै श्रीगुरुवे नमः। मित्रों, कई लोगों के मन में ये विचार आता है कि यदि आप गायत्री मंत्र जपते हैं तो फिर आपको किस प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं। गायत्री मंत्र फलित होता है या नहीं होता है, सिद्धियां प्राप्त होती हैं या नहीं होती हैं। कई प्रकार की लोगों के मनों में भ्रांतियां बनी रहती हैं। मित्रों, यदि आप अनाज बोने के लिए किसी ज़मीन का, किसी खेत का इस्तेमाल कर रहे हैं और यदि वो उर्वरक नहीं है तो फिर वहाँ पर आप कितनी भी कोशिश करेंगे वहाँ पर अनाज पैदा नहीं होगा। ज़मीन में जब खेत में आप दाने डालते हैं तो उसके पहले उसके कंकड़ पत्थर आपको बीनना पड़ते हैं। उसके पश्चात जो है उसकी उर्वरक क्षमता बढ़ती है और फिर अच्छे तरीके से वो अनाज आपके लिए वो ज़मीन देती है। इसी प्रकार से जो व्यक्ति गायत्री मंत्र का जाप करता है तो सबसे पहले तो ये देखना है कि उसका उसके प्रति श्रद्धा, निष्ठा, या वो क्या चाहता है, उसकी कामना क्या है, निस्वार्थ भावना से कर रहा है कि किसी कामना से कर रहा है, या सिर्फ ऐसे ही कर रहा है, किसी ने बता दिया, कहीं यूट्यूब चैनल पर सुन लिया और आपने गायत्री मंत्र जपना प्रारंभ कर दिया। तो किस तरीके से वो गायत्री मंत्र जप रहा है, किस भावनाओं से कर रहा है। तो जिसकी जैसी भावना होती है उसी आधार पर कोई भी मंत्र आपको फलित होता है। गायत्री मंत्र उस तरीके से होता है कि जैसे राख है, राख के अंदर जो है वो अंगार होता है, लेकिन आप यदि ऐसे उसको पकड़ेंगे तो आपको उतना ज़्यादा उसका एहसास नहीं होगा, लेकिन राख को हटाने के बाद में आप देखेंगे तो फिर आप अंगार को नहीं पकड़ सकते हैं। इसी प्रकार से जब आप गायत्री की साधना करते हैं तो आपके ऊपर जो राख रूपी लोभ, मोह, काम, क्रोध इत्यादि की जो परतें जमी हुई हैं वो निकल जाती हैं, और फिर उसके पश्चात जब जो अंगार के रूप में आता है तो वो फिर गायत्री साधक उभर करके आता है। गायत्री मंत्र एक महामंत्र है जिसको जो भी व्यक्ति जपता है तो उसे किसी न किसी रूप से उसकी सिद्धियां या उसका लाभ जरूर प्राप्त होता है। ये बात एक अलग है कि किसी को जल्दी सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं, किसी को बहुत देरी से प्राप्त होती हैं। एक कक्षा में चालीस बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन उनमें से कोई फर्स्ट क्लास आता है, किसी को अच्छे नंबर आते हैं, किसी को कम नंबर आते हैं, कोई फेल हो जाता है। तो गुरु जो है वो सभी के लिए मेहनत एक सी करता है, लेकिन उसमें से निकल कर के कुछ ही लोग आगे आ पाते हैं और उन लोगों में से एक आदि कोई डॉक्टर या इंजीनियर या कोई आईएएस ऑफिसर बन पाता है। इसी प्रकार से ज़रूरी नहीं है कि जितने लोग गायत्री मंत्र का जाप करते हैं सभी को वो फलित हो। यह आपकी श्रद्धा और विश्वास के ऊपर है कि आप कितनी श्रद्धा और विश्वास के साथ में इस मंत्र का आप जाप कर रहे हैं। जाप के सिद्ध होने के कई तरीके होते हैं। यदि आपने चौबीस लक्ष के जाप किए हैं तो आपको गायत्री सिद्ध हो सकती है। पाँच साल तक यदि आपने लगातार पांच माला नित्य यदि गायत्री मंत्र का जो व्यक्ति जाप करता है उसके लिए गायत्री सिद्ध हो जाती है। या सवा लाख के जो व्यक्ति अनुष्ठान करता है उसके लिए गायत्री सिद्ध हो जाती है। ऐसे शास्त्रों में अनेक प्रकार के वर्णन हैं कि कितने जाप करने से गायत्री माता की जो है सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं।
सवा करोड़ जो व्यक्ति गायत्री मंत्र का जाप करता है वो गुरु दीक्षा लेने का, देने का अधिकारी हो जाता है और उसे ऐसा शास्त्रों में वर्णन है कि उसके लिए गायत्री का साक्षात्कार हो जाता है। तो मित्रों, यदि आप गायत्री मंत्र का जाप नियमित रूप से करते हैं पूर्ण श्रद्धा और भक्ति के साथ में, तो ये तो शत प्रतिशत सत्य है कि आपके लिए कुछ ना कुछ तो ज़रूर प्राप्त होगा, खाली हाथ तो आप नहीं रहेंगे। लेकिन जो व्यक्ति विशेष रूप से साधना कर रहा है तो उसके लिए जब गायत्री फलित होती है तो वो क्या-क्या लोगों के दुख दूर कर सकता है और किस प्रकार से दूर कर सकता है, <clears throat> आज हम इस बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी देंगे कि जो व्यक्ति गायत्री का साधक होता है वो अन्य लोगों के कौन-कौन से दुखों को दूर कर सकता है, उसमें किस प्रकार की शक्तियाँ आ जाती हैं। <clears throat> लेकिन मित्रों, यदि जो व्यक्ति गायत्री का साधक और यदि अपनी साधना का कहीं दुरुपयोग करता है तो फिर वो शक्तियाँ बड़े जल्दी नष्ट भी हो जाती हैं और फिर उसके लिए अंतिम समय में जो है बहुत सारा नुकसान भी होता है। इसलिए हमेशा अपनी साधना का जो उपयोग है वो ऐसी जगह पर करना चाहिए जहाँ पर कि बहुत ज़्यादा उसकी आवश्यकता हो। अब हम आपको कुछ उदाहरण के तौर पर बता रहे हैं कि जो गायत्री का साधक होता है वो अपनी शक्तियों के द्वारा किन-किन चीज़ों को समाप्त कर सकता है। यदि कोई रोगी है, कोई व्यक्ति रोगी है और आप यदि गायत्री के साधक हैं तो आप वहाँ जाकर के अपने दाहिने हाथ में थोड़ा सा आप जल ले लें और जल लेकर के आप पांच बार गायत्री मंत्र का आप जाप करें तो उससे क्या होगा कि वो जल जो है वो अभिमंत्रित हो जाएगा। उसके पश्चात उस जल को उस रोगी को पिलाने से या उसके ऊपर उसका छिड़काव करने से उसका रोग जो है वो ठीक हो जाता है। नीम की टहनी या जो मोर पंख, आपने देखा होगा कई लोग मोर की पंख जो इकट्ठे ऐसे कर लेते और झाड़ते हैं, या कोई नया झाड़ू, उससे यदि आप गायत्री मंत्र का जाप करते हुए किसी भी व्यक्ति को यदि आप झाड़ झाड़ फूंक करते हैं तो फिर उसके रोग भी ठीक हो जाता है और किसी प्रकार के यदि उसको कोई भूत प्रेत बाधा इत्यादि हो तो वो उसकी दूर हो जाती है। तो ये गायत्री मंत्र का जो साधक होता उससे ये फ़ायदा होता है। पीली सरसों को यदि आप, आप अभिमंत्रित कर लें, पीली सरसों को थोड़ा सा आप अपने हाथ में ले लें और गायत्री मंत्र का जाप करके और आप यदि मान लो उसको सामने वाले के ऊपर कुछ छिड़काव कर दें या उसको दे दें तो उसके ऊपर यदि किसी ने तंत्र मंत्र का प्रयोग किया है तो वो दूर हो जाता है।
अब मंत्र को किसी भोजपत्र पर या किसी सादे कागज़ पर अनार की लकड़ी से और केसर के चंदन की जो है उसकी स्याही बनाकर आप तावीज़ में डाल करके यदि किसी व्यक्ति को पहना देते हैं तो फिर उस व्यक्ति की समस्त समस्याओं का निदान हो जाता है। यानी उसके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है तो वो उसकी समस्या का समाधान हो जाता है। काली मिर्च का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। काली मिर्च, कुछ थोड़ी सी काली मिर्च ले लें और उनको गायत्री मंत्र जप करके उसको अभिमंत्रित कर लें और फिर उसको नज़र टोक में भी आप कर सकते हैं, रोगी को ठीक करने में भी आप कर सकते हैं। इन सब चीज़ों में आप उसका उपयोग कर सकते हैं। भोजपत्र में या सादे कागज़ में आप जो है रक्त चंदन से, अनार की लकड़ी से लिख करके गायत्री मंत्र ओम भूर्भुवः स्वा इतना लिख करके और ताबीज बना करके यदि आप किसी के गले में पहना देते हैं तो फिर उसके लिए विद्या, बुद्धि, विवेक किसी भी प्रकार की कोई भी जीवन में उसको परेशानी होगी तो वो उसकी नष्ट हो जाती है। गायत्री मंत्र से जब हम आहुतियाँ देते हैं और उससे जो भस्म निकलती है, उस भस्म को जो गायत्री का साधक उसको रख लेना चाहिए और रखने के पश्चात में यदि कोई व्यक्ति बीमार है या किसी प्रकार का कोई उसको तंत्र मंत्र इत्यादि किसी ने कुछ कर दिया है तो उसको जो है अपने बाएँ हाथ में रख करके और दाएँ हाथ से उसको थोड़ा सा घिसते हुए गायत्री मंत्र का जाप करे और फिर उसके पश्चात में उस व्यक्ति के मस्तिष्क में, गले में और हृदय में लगा दे और उसका थोड़ा सा थोड़ा सा उसको चटा दे तो फिर उसके लिए किसी प्रकार की कोई भी परेशानी है वो उसकी फिर दूर हो जाती है। यदि किसी को भूत प्रेत की बाधा है या व्यक्ति कभी-कभी अनर्गल बातें करने लगता है, कोई व्यक्ति इस प्रकार से आपको लग रहा है कि वो पागल तो नहीं हो गया है, डिप्रेशन में तो नहीं चला गया है, तो ऐसी स्थिति में यदि जो गायत्री का साधक होता है वो किसी पात्र में गंगा जल लेकर के और पाँच बार या कुछ समय तक यदि गायत्री मंत्र का जाप करके और उस व्यक्ति के ऊपर यदि वो छिड़काव कर देता है तो फिर उसकी ये बाधाएँ दूर हो जाती हैं। कि यदि अच्छे संतान की आप चाह रखते हैं तो गायत्री साधक यदि केसर की स्याही बनाए और अनार की लकड़ी से एक कांसे की थाली आपको लेना है और अनार की लकड़ी से केसर की स्याही से उसमें 108 बार जो है आपको गायत्री मंत्र उसमें लिखना है और उसके पश्चात में उसे उस गर्भवती महिला को पानी डाल करके, गंगा जल डाल करके यदि आप उस महिला को उस जल को पिला देते हैं तो निश्चित रूप से जो होने वाली संतान होगी वो बहुत ही भाग्यशाली व बहुत ही प्रतिभाशाली होगी। रविवार को यदि कोई व्यक्ति शत्रुओं से परेशान है तो रविवार को मध्यान्ह में, यानी दोपहर के समय बारह बजे के बाद, सूर्य के सा, के सामने सम्मुख खड़े होकर के यदि आप पांच बार गायत्री मंत्र का पांच माला यदि आप गायत्री मंत्र का जाप करते हैं तो किसी भी प्रकार का कोई भी शत्रु होगा वो फिर आपके सामने कुछ नहीं कर पाएगा, वह मुंह की खाएगा। यदि किसी व्यक्ति का व्यापार नहीं चल रहा है, कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा परेशान है और आप उसका हित करना चाहते हैं तो फिर आपको चाहिए कि सिंदूर में थोड़ा सा घी मिला लें और घी से उसको गीला करके उसकी जो तिजोरी है वहाँ पर आप गायत्री लिख दें, गायत्री, तो फिर निश्चित रूप से उसके घर में हमेशा माँ लक्ष्मी का वास रहेगा, फिर उसके घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहेगी। तो मित्रों, ये तो हमने आपके लिए कुछ प्रयोग बताए। जो गायत्री का साधक यदि इन प्रयोगों को उपयोग में लाता है तो वो अपनी साधना के बल पर ये सारी चीज़ें लोगों की ठीक कर सकता है। कोई रोगी है तो वो उसे ठीक कर सकता है, किसी को भूत प्रेत की बाधा आया, कहीं नज़र टोक की बाधा है, उसका व्यापार नहीं चल रहा है, या किसी भी प्रकार की उसकी मनोकामना है, किसी व्यक्ति की, कोई व्यक्ति आपके पास में आया, उसके बच्चे बच्ची की शादी नहीं हो रही और उसने उसको यदि आपने तावीज़ धारण करा दिया अभिमंत्रित करके, तो फिर उसकी निश्चित रूप से शादी हो जाती है। गायत्री का जो साधक होता है वो जो कुछ भी बोलता है उसकी वाणी जो है वो फलित हो जाती है। जैसे कि यदि आप गायत्री के साधक हैं और आपके पास में कोई व्यक्ति अपनी जन्म पत्रिका दिखाने के लिए आया है और उसके मुंह से यदि अचानक निकल गया कि आपकी बच्ची या बच्ची की शादी अगले माह या दो महीने के बाद हो जाएगी, तो ये मान के चलिए कि शत प्रतिशत यदि उसका योग नहीं भी होगा तब भी उसकी शादी उस समय हो जाएगी। ये गायत्री साधना के चमत्कार होते हैं। तो गायत्री मंत्र का जो व्यक्ति जाप करता है उसके लिए अनेक प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं, कई प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं। तो हमने कुछ आपके लिए लिमिटेड चीज़ें बताई कि आप क्या कर सकते हैं। भूत प्रेत की बाधा दूर कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई भी व्यक्ति की मनोकामना आप पूरी कर सकते हैं। यानी ऐसे व्यक्ति को वाक सिद्धि हो जाती है, वो जो कुछ भी बोल देता है उसकी वाणी जो है वो सिद्ध हो जाती है, वो सफल हो जाती है। तो मित्रों, गायत्री की साधना करने से बहुत सारी सिद्धियों की प्राप्ति होती है और बड़े जल्दी गायत्री फलित होती है, बशर्ते कि आपकी ज़मीन उर्वरक है या नहीं, यह आपको देखना है। आपकी भावना कितनी है, आपका मन कितना लग रहा है, आप कितने भाव से उस मंत्र का जाप कर रहे हैं। यदि आपके अंदर किसी चीज़ का भरोसा ही नहीं होगा, विश्वास नहीं होगा, तो फिर वो चीज़ आपके लिए फलित नहीं होती है। तो सबसे पहले तो श्रद्धा और विश्वास, बगैर श्रद्धा और विश्वास की कोई भी चीज़ आपको फलित नहीं होती है। आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और उसके ऊपर यदि आपको भरोसा है तो वो कोई कोई भी दवाई आपको दे देता है तो वो आपके लिए फलित हो जाती है। और एक बहुत बड़ा डॉक्टर है, बहुत सारी डिग्री हैं, लेकिन आपको उसके ऊपर भरोसा नहीं है, तो फिर वो वही दवाइयाँ वो लिखता है, लेकिन वो आपके लिए लाभदायक नहीं होती हैं। इसी प्रकार से मित्रों मंत्र हैं, ये शक्तियाँ हैं, जिस किसी को भी उनके ऊपर भरोसा होता है और वो समर्पण कर देते हैं। समर्पण अपने गुरु के प्रति, समर्पण अपने इष्ट के प्रति जब आप करके और जाप करते हैं तो फिर निश्चित रूप से आपको सफलता प्राप्त होती है। जिन व्यक्तियों को नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों के लिए एक उपाय बता देते हैं कि वो सोते समय रात को कमर सीधी करके बैठ जाएं, बाईं हथेली नीचे रख लें, दाईं हथेली ऊपर रख लें और पांच बार गायत्री मंत्र का जाप कर लें। सांस को पहले प्राणायाम कर लें और फिर पांच बार गायत्री मंत्र आप बोल लें। फिर निश्चित रूप से आपको इतनी बढ़िया नींद आएगी जिसकी आपने कभी कल्पना नहीं की होगी। तो मित्रों, इन विधियों से यदि आप गायत्री मंत्र का जाप करते, बहुत सारे लोग हमसे जुड़ रहे हैं और प्रतिदिन सौ डेढ़ सौ व्हाट्सएप पर मैसेज आते हैं, लोगों के फ़ोन कॉल्स भी आते हैं, क्योंकि हमने बोला हुआ है कि गायत्री से संबंधित कोई भी चीज़ की यदि आपको जानकारी लेना है तो आप निसंकोच कभी भी हमें फ़ोन करके आप हमसे निःशुल्क उसके बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमें बड़ी खुशी होती है कि यदि गायत्री के आप साधना करना चाहते हो और उसके बारे में यदि हम आपके कुछ सहयोग कर सकें तो उसमें हमें बड़ी प्रसन्नता होती है और हम पूर्ण रूप से बताने का प्रयास करते हैं। और जब हमारे पास में कुछ इस प्रकार के फ़ोन आते हैं और जब उनकी जो कुछ चीज़ें बातें रहती हैं तो वो हमको यदि लगती हैं तो उसी आधार पर हम फिर वीडियो बना करके उनकी शंकाओं का समाधान भी करने का प्रयास करते हैं, ताकि एक के मन में यदि एक या दो लोगों के मन में यदि इस प्रकार का विचार आया है तो फिर उसको जन जन तक लोगों के पास में पहुँचे और उनके अंदर इस प्रकार की चीज़ें आएँ और वो भी इस चीज़ की जानकारी ले सकें, उनकी भ्रांतियाँ दूर हों। तो आप हमारे चैनल पर यदि जाएंगे और प्लेलिस्ट में आप देखेंगे गायत्री साधना करके, तो आपको बहुत सारी वीडियो, साठ सत्तर वीडियो मिलेंगे जिसमें हमने गायत्री के संबंध में हर प्रकार की चीज़ों के बारे में उसमें बताया, सारी भ्रांति आपकी उसमें दूर की हैं। तो उन्हें आप ज़रूर सुनें। यदि आप गायत्री की साधना करना चाहते हैं तो, तो निश्चित रूप से माँ गायत्री की असीम कृपा आप लोगों को प्राप्त होगी। और निश्चित रूप से ईश्वर आपको ज़रूर देगा, बशर्ते कि आपकी ज़मीन उर्वरक होना चाहिए, यानी आपका चित्त सही होना चाहिए, आपका मन सही होना चाहिए, तो फिर निश्चित रूप से गायत्री की साधना को फलित होने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। मित्रों, यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी प्रकार अपना स्नेह व प्यार हमें देते रहें। माँ गायत्री की असीम कृपा इसी प्रकार आप लोगों के ऊपर बनी रहे। हमें आज्ञा दें। नमस्कार। ओम।